आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बेसिकली एक सिस्टम दिया गया है जिसमें जो हमारी पुलीज हैं वो हमारी मासलेस हैं और स्ट्रिंग्स जो हैं वो हमारे इनएक्सटेंसिबल हैं और लाइट हैं। मतलब बेसिकली सब कुछ आइडियल दिया गया है। अब कहा जा रहा है कि block A का जो मास है वो एम के बराबर है। तो पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अगर सिस्टम को रिलीज़ करने के बाद देखा जाए तो अगर वो रेस्ट पे रहे तो उसके लिए block B का मास क्या होना चाहिए? मतलब रिलीज़ करने के बाद ये सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में रह रहा है तो block B का मास क्या होना चाहिए? तो हम पहले टेंशन का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। तो अगर हम मान लें कि यहाँ पे टेंशन टी है तो सेम इस स्ट्रिंग में जो टेंशन होगा वो तो सेम ही रहेगा, तो टी के बराबर हो जाएगा। अब ये पुली हमारी मासलेस है, यानी फोर्स बैलेंस होना चाहिए, तो यहाँ पे जो टेंशन होगा वो टू टी के बराबर आ जाएगा। अब सिमिलरली यहाँ पे भी फोर्स बैलेंस होगा क्योंकि ये भी पुली मासलेस है, तो ये टी और ये भी हमारा टी के बराबर। तो यहाँ पे अगर हम टेंशन देखें तो ये स्ट्रिंग सेम है, तो यहाँ पे जो टेंशन होगा वो टी के बराबर होगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि टी अगर हमारा इक्विलिब्रियम के लिए लिखें तो T is equal to M into G के बराबर होगा। और इसका मास अगर हम एम स्मॉल एम मान लें तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि यहाँ पे भी बैलेंस होना चाहिए, तो T is equal to M G होना चाहिए। तो यहाँ से एम की वैल्यू क्या मिल गई, कैपिटल एम के बराबर। तो मतलब मास सेम ही होना चाहिए अगर सिस्टम इक्विलिब्रियम में रहना चाह रहा है। अब सेकेंड ऑप्शन में पूछ रहा है कि अगर हम block B के मास को ट्वाइस कर दें जितना हमने ए पार्ट में फाउंड किया था, तो acceleration of the block A क्या होगा। तो अगर अब हम देखें तो कह दिया गया है बेसिकली कि इसका मास टू एम के बराबर कर दिया गया है। तो टेंशन का डिस्ट्रीब्यूशन तो हमारा अभी भी सेम रहेगा। अगर अब हम एक्सेलरेशन देखें तो मान लेते हैं कि इसका एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में ए वन के बराबर है और इसका एक्सेलरेशन जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में ए टू के बराबर है। तो अगर अब हम देखें तो दो तरीके हैं कि हम ए वन और ए टू में रिलेशन फाइंड कर सकते हैं। बेसिकली एक है कि हम देखें स्ट्रिंग के लेंथ के तरीके से कि अगर हमारा ये एक्सेलरेशन किससे जा रहा है, ये एक्सेलरेशन अगर हमारा ए से जा रहा है तो हमारा जो ये पुली होगा वो ए टू से हमारा नीचे आएगा। ए टू से बेसिकली अगर ये नीचे आ रहा है तो ये स्ट्रिंग भी हमारी ए टू से नीचे आ रही होगी, यानी ये पुली जो होगी वो भी हमारी ए टू से नीचे आएगी। अगर ये पुली ए टू से नीचे आएगी तो ये इंड फिक्स है, यानी ये स्ट्रिंग हमारा ए से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा और ए से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो ये भी स्ट्रिंग हमारा ए से अपवर्ड डायरेक्शन में जाना चाहिए। तो ये तो बेसिकली हमारा ए में ए वन और ए टू में रिलेशन आ गया कि A one is equal to A two होना चाहिए हमारा। और दूसरा तरीका ये भी है कि अगर हम मान लें पूरा सिस्टम अगर देखें तो पूरे सिस्टम पे हमारा एक्सटर्नल फोर्स कौन सा लग रहा है, सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स अगर हमारा लग रहा है तो हम कह सकते हैं कि मतलब जो मतलब टेंशन है वो इंटरनल फोर्स हो जाएगा एक, एक टाइप से। तो इस पर जो वर्क डन किया जाएगा पूरे सिस्टम पे वो सिर्फ हमारा किया जाएगा किसके द्वारा, ग्रेविटेशनल फोर्स द्वारा। तो टेंशन के द्वारा अगर हम पूरा वर्क डन देखेंगे सिस्टम पे तो वो ज़ीरो आना चाहिए। तो अगर अब हम देखें तो ये हमारा क्या है, ये सब मासलेस हैं तो यानी इस पर तो कोई वर्क किया नहीं जाएगा, सिर्फ़ इन्हीं दो बॉडी पे वर्क किया जाएगा। अब इस पे देखें तो इस पे हमारा वर्क डन क्या होगा, मान लेते हैं कि एक्स डिस्टेंस अगर वो ऊपर मूव कर रहा है तो T into X X two distance मान लेते हैं तो एक्स टू हो जाएगा। और इसका वर्क डन देखें तो इसमें अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है और मान लेते हैं कि एक्स वन डिस्टेंस मूव कर रहा है तो इसके द्वारा जो वर्क डन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वाई टी एक्स वन हो जाएगा। तो यहाँ से इसकी वैल्यू कितने के बराबर आनी चाहिए, ज़ीरो के बराबर। तो यहाँ से हमें फिर मिल गया क्या, X one should be equal to X two के बराबर। तो हमने जो डायरेक्शन माना है वो भी सही है हमारा, और एक्सेलेरेशन जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए। तो एक्सेलेरेशन अब बराबर होगा तो हमको सिर्फ फार्मूला लगा देना है, मतलब इक्वेशन बैलेंस कर देना है, वहाँ से हमको वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, टेंशन अपवर्ड डायरेक्शन में इसका एक्सेलेरेशन है तो tension minus M G should be equal to M into A, A के ही बराबर मान लेते हैं, ए टू ए वन दोनों को ए के बराबर मान लेते हैं तो एम ए के बराबर हो जाएगा। और इसके लिए लिखेंगे तो two M G minus tension should be equal to two M A के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से दोनों इक्वेशन जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, M G should be equal to three M A, A की वैल्यू क्या आ गई, G by three. So that's our answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।